हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे one rank one pension पे। एक बार फिर से एक छोटा सा अपडेट आ रहा है जिसमें कि आप देख सकते हैं कि one rank one pension पे जो ex-servicemen ने जो सारा कुछ काम किया था उसके ऊपर ex-servicemen का लेटेस्ट क्या अपडेट आ रहा है और किस तरीके से ये सभी भूतपूर्व सैनिकों के लिए इम्पोर्टेंट है। One rank one pension had been implemented, some part was left, will be implemented soon. तो दोस्तों, इसके बारे में बात करें, क्या इसके ऊपर अपडेट है। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार है, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें जिससे आने वाले हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएँ। दोस्तों, अभी सभी जितने भी सोशल मीडिया पे काफ़ी ये खबर आ रही है और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि OROP has been implemented, some part was left, will be implemented soon. Contradiction in version of statements in OROP. अब यहाँ पे बात आती है कि जो कितना ज़्यादा OROP के में कॉन्ट्रडिक्शन है कि पहले ASG and what reality is, PM on many occasion stated कि OROP implement तो कर दिया गया, कुछ पार्ट लेफ्ट है। और वो क्या लेफ्ट पार्ट है? Will someone care for faujis who are forever ready to sacrifice their life? One man judicial committee report submitted 26 October, neither made public nor implemented. तो दोस्तों, one rank one pension का ही मुद्दा उठाया गया है और जिसमें पूछा गया है कि जो प्रधानमंत्री ने बताया था कि ये सम पार्ट है वो कब इम्प्लीमेंट होगा, और ये अभी सोशल मीडिया पे चल रहा है। मतलब ये खुद उस वाले स्टेटमेंट में कॉन्ट्रडिक्ट है कि OROP implement हो चुका है और तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि some part was left and will be implemented soon. तो दोस्तों, आप इसको सोशल मीडिया पे भी देख सकते हैं, वहाँ पे ये आ रखा है ex-servicemen की तरफ से। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this.